हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। ये दोस्तों अभी तक आपने नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को हिट कर दीजिए। ठीक है, आज अपन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। आपको बिना इंडिकेटर यूज़ करे हुए मैं आपको मार्केट को पकड़ने का तरीका सिखाऊंगा कि मार्केट किस साइड जा सकता है बिना इंडिकेटर के यूज़ किए। उसको बोलते हैं प्राइस एक्शंस। तो आपके सामने लिखा है what is price actions. आप सोच रहे होंगे सर हमें तो नहीं आता है, कोई दिक्कत नहीं, हम सिखाएंगे आपको what is price actions. देखो priceaction, price में action आ रहा है, मीन्स price के अंदर मूवमेंट आ रहा है, इसे को बोलते हैं प्राइस एक्शंस। एंड एक और छोटी सी डेफिनेशन देता हूँ आपको, बिना इंडिकेटर के यूज़ किए हुए price को ट्रेप करना कि price किस साइड जा सकता है, उसको बोलते हैं प्राइस एक्शंस। ठीक है, काफ़ी शानदार टॉपिक है, यदि आप इसका यूज़ करना सीख जाते हो आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ना कोई इंडिकेटर यूज़ करना, ना कोई आपको option डाटा देखना, कुछ भी नहीं देखना है, ओनली priceaction. यदि आप पूरा priceaction के ऊपर ट्रेड करते हो और प्रॉफिट में रहोगे। इसके साथ एक और कॉन्सेप्ट जोड़ देता हूँ मनी मैनेजमेंट का। ठीक है, काफ़ी शानदार टॉपिक है, बिल्कुल ध्यान लगा के सीखना। कोई भी डाउट्स हो कमेंट में पूछ लेना, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। ठीक है, सबसे पहले अपन बात करेंगे priceaction. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा कि बिना इंडिकेटर के जो price के अंदर मूवमेंट आता है उसको पकड़ना ही priceaction कहते हैं, price के अंदर जो मूवमेंट। ठीक है, मैंने आपके सामने क्या लिखा है priceaction, इसको दो तरीके से सीखेंगे अपन, support and resistance and trend line. आपके सामने मैंने इसको दो भागों में डिवाइड किया है, support and resistance and trend line. अब आप सोच रहे हो यार सर हमें तो आता है support and resistance already and trend line लगाना भी आता है, बट priceaction क्यों नहीं आता? ठीक है, इस बात का भी मैं आपको सोल्यूशन दे रहा हूँ। आप अभी तक ये नहीं जान पाए कि priceaction किसे कहते हैं। ठीक है, priceaction किसे कहते हैं, बिना इंडिकेटर के यूज़, बिना इंडिकेटर का यूज़ किए हुए आप जो price जो ट्रेड करते हो उसको ही कहते हैं priceaction. Then आज वो मैं आपको सिखाने वाला हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको मैं सिखाऊंगा ट्रेंड कितने प्रकार के होते हैं, आप ट्रेंड की सहायता से मार्केट का स्ट्रक्चर किसे पता कर सकते हैं कि मार्केट अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में या साइडवेज ट्रेंड में। ठीक है, अपन चलेंगे सबसे पहले चार्ट के ऊपर। ठीक है, यहाँ देखो priceaction सिखाने से पहले आपको एक चीज़ बताऊंगा कि देखो ट्रेंड क्या होते हैं, क्योंकि मार्केट हमेशा किसी भी टाइम एक ट्रेंड के अंदर वर्क करता है। देखो अप ट्रेंड क्या होता है, मार्केट क्या का इस तरह से एक ऊपर जाएगा, नहीं डायरेक्ट मार्केट एकदम ऐसे ऊपर नहीं जाएगा। क्या करेगा मार्केट, थोड़ा यहाँ से पहले ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा इस तरह से, फिर वापस ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। तो इस तरह से मार्केट चलता है। तो ये क्या बना, यहाँ पर एक लो बना, यहाँ एक हाई बना, ये लो ये हाई। अब जो इससे प्री, जो इसके बाद जो एक और लो बना है, जो लो बना वो प्रीवियस लो से ऊपर है, मीन्स इसको क्या बोलेंगे हायर लो। एंड जो हाई बना उससे हाई ये ऊपर बना, इसको क्या बोलेंगे हायर हाई। जो एक और लो बना इसको क्या बोलेंगे हायर लो, then इसके ऊपर बना हायर हाई। तो इसको बोलते हैं एक अप ट्रेंड। मार्केट एक अप ट्रेंड में चल रहा है। ठीक है, अब अप ट्रेंड समझ चुके हो, अब आपको समझाएंगे डाउन ट्रेंड क्या होता है। ठीक है, डाउन ट्रेंड किस तरह से होता है, मार्केट ऊपर से नीचे आता है इस तरह से, एक सेकेंड, वन मिनट। देखो मार्केट इस तरह से नीचे आता है, ठीक है, थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है। तो एक डाउन ट्रेंड इस तरह से आता है। यहाँ से देखो एक ट्रेंड लाइन खींच देते हैं अपन इसके ऊपर। ट्रेंड लाइन आपको पता है, ट्रेंड लाइन किस तरह से खींच सकते हैं ये आपको पता होना चाहिए। क्या चाहिए अपने को, दो हाई, देखो ये दो हाई चाहिए, अब डाउन साइड में ट्रेंड लाइन खींचने, एक एंड दो, दो लो से आप दो हाई से एक ट्रेंड लाइन खींच सकते हो। देखो यहाँ क्या बना है, यहाँ एक प्रीवियस, ये देखो यहाँ पर एक हाई है, देन उसके बाद यहाँ लो है। इस हाई से नीचे एक हाई बना है वापस, तो इसको क्या बोलेंगे लोअर हाई, क्योंकि हाई से ऊपर वाले हाई से नीचे बना है, इसको बोलेंगे लोअर हाई। देन ये जो लो बना है इससे नीचे एक और लो बन रहा है, इसको क्या बोलेंगे लोअर लो, क्योंकि प्रीवियस लो से नीचे बना है तो इसको लोअर लो, इसको क्या बोलेंगे लोअर हाई, इसको लोअर लो। तो एक डाउन ट्रेंड है तो क्या चलेगा, ऊपर से हाई आ रहा है फिर लो, फिर high means low, lower high lower low, lower high lower low. तो इस तरह से होता है डाउन ट्रेंड। एंड इसके अलावा एक और ट्रेंड होता है जिसको बोलते हैं अपन साइडवेज ट्रेंड। देखिए इस तरह का होता है साइडवेज ट्रेंड, ये इस तरह से, क्योंकि मार्केट हमेशा एक ट्रेंड में होता है, या तो अप ट्रेंड में या डाउन ट्रेंड में या साइडवेज ट्रेंड में। ये इस तरह से एक डाउन ट्रेंड होता है तो price इसके अंदर घूमता है, ठीक है। ये आपको समझ में, ये तीन ट्रेंड होते हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। अब आपको समझ में आ चुका होगा। अब अपन बात करेंगे कि, अ, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके लिए है, सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि horizontal line means support and resistance, उनका आप कैसे यूज़ कर सकते हो। देखिए ये क्या है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, इसको बोलते हैं अप साइड में। देखो मार्केट यूँ ऐसा आता है, ऐसे आता है, ऐसे जाता है, ऐसे जाता है, एंड इस हॉरिजॉन्टल लाइन में ये आपका क्या है रेजिस्टेंस, इसका ब्रेकआउट, इसको क्या बोलते हैं अपन ब्रेकआउट, एंड छोटा सा रिट्रेसमेंट आता है, देन अपन ट्रेड लेते हैं, देन फिर मार्केट ऊपर भाग जाता है। आपको ये बात पता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ ये क्या है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। तो अपन price में देखो, price को अपन पकड़ने के लिए किसी इंडिकेटर का यूज़ नहीं कर रहे, only horizontal and trend line का यूज़ करके अपन पढ़ रहे हैं। देखो ये डाउन साइड में बनेगा, मार्केट अप साइड से ऐसे आ रहा है, ऐसा थोड़ा ऊपर गया, देन ऐसे आया, देन थोड़ा ऊपर गया, देन फिर आया, देन फिर गया, फिर ये ब्रेकआउट, ब्रेकआउट, ये रिट्रेसमेंट, ये नीचे गया मार्केट। तो अपन ने कोई इंडिकेटर का यूज़ नहीं किया मैंने आपके सामने, ओनली अपन क्या कर रहे हैं price action के बेस पर ट्रेड कर रहे हैं, price को पकड़ रहे हैं only support and resistance and trend line की सहायता से। अब मैं आपको बताऊंगा किसके ऊपर, लाइव मार्केट के ऊपर किस तरह से चार्ट बनते हैं, किस तरह से अपना जो ये price action काम करता है, ठीक है। ये देखो आपके सामने मार्केट ये बना हुआ है, ये जो कल, अ, इन्फोसिस का चार्ट लगा हुआ है आपके सामने, जो कि देखिए इन्फोसिस का चार्ट क्या कर रहा है, एक बॉक्स पैटर्न के अंदर पैक हो चुका है, मीन साइडवेज है भी है। मैं इसको थोड़ा पीछे ले चलूँगा आपके सामने, देखिए वन मिनट, देखिए दोस्तों, ये देखिए क्या हो रहा है, अपन यहाँ पर बिना इंडिकेटर के price को पकड़ेंगे, price किस तरह से जा सकता है। देखिए मैं आपके सामने बिल्कुल अभी जो मैंने आपको सिखाया है trend and up trend, down trend, sideways trend and horizontal line में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, उन्हों का यूज करके आपको ट्रेड करना सिखाऊंगा। देखिए यहाँ ये देखिए इस लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर पे, अ, जो आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करिए, ये सबसे ऊपर आ रहा है ट्रेंड लाइन, इसके ऊपर क्लिक करना है। देखिए यहाँ से आप ट्रेंड लाइन लगा सकते हो, ठीक है। अपन यहाँ ट्रेंड लाइन लगाएंगे। मैं आपको बिल्कुल बिना इंडिकेटर के ट्रेड करना सिखा रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर अपन एक ट्रेंड लाइन लगा दी। अब price क्या हो रहा है, देखिए price ऊपर से आया, यहाँ आया, यहाँ पर रिट्रेसमेंट, छोटा सा रिट्रेस लिया, देन ऊपर, फिर यहाँ से रिट्रेसमेंट, फिर ऊपर। क्या चल रहा है, एक अप ट्रेंड चल रहा है। पहला यहाँ लो बनाया, सेकंड लो यहाँ, सेकंड लो यहाँ, तो एक अप ट्रेंड चल रहा है। देखो ये जैसे इसका ब्रेकआउट हुआ, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट, मार्केट नीचे है। अपन ने कोई इंडिकेटर का यूज़ नहीं किया, अपन ने क्या सीखा ओनली। अब अपन यहाँ एक क्या लगा लेंगे, यहाँ पर अपन एक अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन में से एक सपोर्ट लगा लेंगे, ये सपोर्ट लगा लिया। ये देखिए अपन अब ट्रेड कब करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अपन ट्रेड कब करेंगे आपके सामने, ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट, ये अपना level breakout means support breakout. अपन ट्रेड कहाँ लेंगे, कैंडल क्लोज हो, ये कैंडल क्लोज दिया, अपनी ट्रेड एक्टिव, यहाँ तक मार्केट एक नंबर मूवमेंट मिला है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, यहाँ क्या हुआ, एक बॉक्स पैटर्न में एक साइडवेज रेंज है। देखिए यहाँ पर एक साइडवेज रेंज में मार्केट फंसा हुआ है, तो इसका भी अपन बता देते हैं किस तरह से आप साइडवेज मार्केट में ट्रेड, ट्रेड कर सकते हो। ये यहाँ पर हायर स्लो चाहिए अपने को, क्या चाहिए, higher slow. Support and resistance लगाने के लिए क्या हायर स्लो मैंने कहा लगाया, यहाँ देखो मल्टीपल टाइम्स यहाँ मार्केट आके रुका है, मल्टीपल टाइम्स नीचे आके मार्केट ऊपर गया है। तो यहाँ मैंने क्या लगाया, आपके सामने एक जोन बनाया जो कि एक ट्रेंड है, डाउन, कौन सा साइडवेज ट्रेंड, इसको हटा लेते हैं अपसाइड से, ठीक है। अब देखिए जैसे ही इस मार इस रेंज के अंदर घूम रहा अपने को ट्रेड नहीं करनी। अब इस रेंज का ब्रेकआउट, ये कैंडल क्लोज, अप साइड में ट्रेड यहाँ तक गया, क्योंकि यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग अप साइड में एक रेजिस्टेंस आ रहा था, जो पहले सपोर्ट था वो एक, अब एक रेजिस्टेंस बन चुका था, जो पहले सपोर्ट था वो एक रेजिस्टेंस बन चुका है। तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया। अब एक और बार बताता हूँ आपको, देखिए यहाँ क्या है, फिर यहाँ पर एक अप ट्रेंड बन रहा है। देखिए मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ दोस्त, लाइव जो आपको बिल्कुल प्रूफ करके दिखा रहा हूँ कि किस तरह से आप इनकी सहायता से ट्रेड कर सकते हो, तो आपको ये यूज़ करना आना चाहिए, ठीक है। देखिए आपके सामने ये लगाया, अब इसके ऊपर कैसे ट्रेड करोगे, इस लेवल का ब्रेकआउट होता है, ये एक स्ट्रॉन्ग लेवल आ रहा है यहाँ पर, जब तक इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं होगा अपन ट्रेड नहीं लेंगे। ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो गया, ट्रेंड लाइन को ये लीजिए, मैं आपको रियल ट्रेड करना सिखा रहा हूँ आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हो मार्केट के अंदर।
ये देखिए ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट, कैंडल क्लोज, ये रिट्रेसमेंट लिया, ये अपना एक स्ट्रॉन्ग लेवल था। यहाँ मल्टीपल टाइम्स मार्केट यहाँ से देखो ऊपर गया है, तो यहाँ ब्रेकआउट, देन ये बूम हुआ मार्केट। फिर वापस क्या होता है, फिर वापस आइए, इन सभी लेवल को एक बार वापस मैं हटा लेता हूँ। आपको बिना इंडिकेटर के price को कैसे आप मूवमेंट को पकड़ सकते हो, price के मूवमेंट को, वो सिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ क्या हुआ, मार्केट वापस एक रेंज के अंदर आ गया। ये देखिए मल्टीपल टाइम्स यहीं रुका है। देखिए आप, आपको मतलब इतना Priceaction में मास्टर बना दूँ, आप हमारे साथ जुड़े डेली। हम डेली लाइव आते हैं मार्केट के अंदर सुबह नौ से साढ़े तीन एंड शाम को साढ़े चार से साढ़े पाँच। देखिए फिर इस, ये देखो जो मैंने आपको एक साइडवेज ट्रेंड, ट्रेंड सिखाया था उसके अंदर मार्केट ब्रेक, देन फिर इसका ब्रेकआउट हुआ, ये ब्रेकआउट हुआ, देन फिर मार्केट ये देखो ऊपर गया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर मार्केट आगे रिटर्न हुआ था, देन अभी भी यहीं से मार्केट रिटर्न हुआ है। तो ये चीज़ें होती है दोस्त मार्केट के अंदर आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। और बताता हूँ, और बताता हूँ आपको, और बताता हूँ। यहाँ देखिए ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये देखिए अप साइड में एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ठीक है, जो अपन ने लगा लिया। एंड डाउन साइड में देखो अपन यहाँ से लगाएंगे, यहाँ थोड़ा स्मार्ट बनने की कोशिश करना, ट्रेड लेते हो रियल पैसा लगता है अपना, तो स्मार्ट तरीके से वर्क करना है। ये देखिए डाउन साइड में अपन यहाँ पर लेवल क्यों नहीं लगा, अपन यहाँ पर भी तो लगा सकते थे यहाँ, बट यहाँ देखो मल्टीपल टाइम्स यहाँ क्या हुआ, मार्केट यहाँ आया रिटर्न हुआ, यहाँ आया ब्रेकआउट, यहाँ पर भी देखो रिटर्न हुआ पहले, फिर इसको ब्रेकआउट देखिए ऊपर गया कंटिन्यू, देन तो अपन ने स्मार्ट तरीके से यहाँ अपना लेवल लगाया। देखिए अब ये क्या है, ये साइडवेज ट्रेंड आपको पता है, देन इसका ब्रेकआउट ये बूम हो गया मार्केट, अप साइड में देखिए कंटिन्यू भगा है। तो इस तरह से आप दोस्त बिना किसी इंडिकेटर के यूज़ किए हुए, बिना किसी इंडिकेटर के यूज़ किए आप Priceaction की सहायता से ट्रेड कर सकते हो और मार्केट में पैसा बना सकते हो। बस आपको Priceaction मीन्स क्या आना चाहिए, ट्रेंड लाइन आना चाहिए, सपोर्ट आना चाहिए एंड रेजिस्टेंस लगाना आना चाहिए। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह से सपोर्ट लगा सकते हो, किस तरह से आप एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर सकते हो। आपको क्या क्या चाहिए देखो, ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करने के लिए अपने को खाली दो मैक्सिमम हाई चाहिए या दो लो चाहिए। देखिए मैं आपको सिखाता हूँ किस तरह से लगा सकते हो। यहाँ देखिए मार्केट एक डाउन ट्रेंड में चल रहा दिख रहा है, अपन को यहाँ एक ट्रेंड लाइन लगाना है, ये यहाँ लगाया, देन यहाँ देखिए अपने को कितने दो लो चाहिए, यहाँ पर कितने मिल गए अपने को, मल्टीपल मिल गए, मल्टीपल टाइम्स यहाँ लो मिल, हाई मिल चुके हैं। ये देखिए, ये देखिए एक लो, ये एक हाई ये हो गया, एक हाई ये हो गया, एक हाई ये, एक हाई, तो ये क्या हो गया, एक परफेक्ट ट्रेंड लाइन लग चुकी है। एंड अब देखो यहाँ पर एक ये लेवल आ रहा है इंपॉर्टेंट निकल के, इसका ब्रेकआउट जो हो जाता है तो डाउन साइड मार्केट चला जाएगा। ये देखिए यहाँ पर एक, अब अपन ने क्या बनाया, support and resistance and trend line की सहायता से क्या बनाया, एक price यानी एक चार्ट पैटर्न क्रिएट किया है यहाँ पर। इसको क्या बोलते हैं आप बताइए सभी मैसेज में करके कि इसको क्या बोलते हैं। अभी मैं बताता हूँ, डिसेंडिंग चार्ट पैटर्न बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, डिसेंडिंग चार्ट पैटर्न। देखिए price डिक्रीज हो रहा है, price क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, डाउन साइड जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से हम इन सभी चीज़ों का मैं आपको जो जो सिखा रहा हूँ, ट्रेंड लाइन, सपोर्ट, रेजिस्टेंस, इस तरह से आप इन्हों को, इन्हों का यूज चार्ट पैटर्न बनाने के लिए भी कर सकते हो। और आपको सिखाता हूँ चार्ट पैटर्न लगाना सिखाता हूँ, और आपको चार्ट पैटर्न लगाना सिखाता हूँ, आप उनकी सहायता से कैसे ट्रेड कर सकते हो बिल्कुल मार्केट के अंदर।
देखिए उससे पहले क्या हुआ, उससे पहले, इससे पहले क्या हुआ, हम्म, यहाँ देखिए, यहाँ अपन एक क्या लगाएंगे, ये लिए अपन एक लेवल लगाया, देन डाउन साइड से यहाँ लेवल कहाँ से लगाया, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर मार्केट देखो आ के रुका है, मल्टीपल टाइम्स, मल्टीपल टाइम्स यहाँ मार्केट आ के रुका है, देन उसके बाद यहाँ से अप गया है। आपको जो सिखा रहा हूँ दोस्त, इसके ऊपर यदि आप प्रैक्टिस कर लेते हो, देन इसके ऊपर वर्क करना सीख जाते हो, मतलब आपको इतना पता मार्केट में इतना कुछ समझ में आ जाएगा ना कि आपको पैसा बनाने से कोई नहीं रोक सकता। देखो अप साइड में ये एक और हडल्स था, हडल्स में देखो यहाँ कितने स्विंग्स लगे हुए हैं, कितने स्विंग्स लगे हुए हैं, तो आप स्मार्ट तरीके से ट्रेड करते हो, देन इसको, इसका भी इसके ऊपर कैंडल क्लोज होती है, देन आप ट्रेड के लिए जा सकते हो। ये एक स्ट्रॉन्ग लेवल था, देखिए स्ट्रॉन्ग लेवल था, ये देखिए यहाँ तो मल्टीपल टाइम्स हुआ ही है, उसके अलावा प्रीवियस में यहाँ पर भी मल्टीपल टाइम्स रिटर्न लेके मार्केट रिटर्न आया, तो एक जोन बन चुका था, इसको बोलते हैं सपोर्ट जोन। क्या बोलते हैं, सब, अ, रेजिस्टेंस जोन्स, रेजिस्टेंस जोन्स। देखो इसका इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया इसने, ये अपने जो ट्रेंड लाइन लगे डाउन साइड से, ये दीजिए ब्रेकआउट, देन डाउन साइड में मार्केट कंटिन्यू हो गया। देखो मैंने यहाँ पर किस, किस बेस पे यहाँ ट्रेंड लाइन लगाई है, एक लो यहाँ का लिया है, एक लो यहाँ से लिया है, एक लो यहाँ से लिया है, एक लो यहाँ से लिया है। तो अपने को मल्टीपल मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अपने को दो लो चाहिए, अप, अप साइड में ट्रेंड लाइन लगाना है और डाउन साइड में लगाना है, ज़्यादा से ज़्यादा दो हाई चाहिए। इस तरह से आप, अ, ट्रेंड लाइन्स लगा सकते हो। एंड हॉरिजॉन्टल जो कि आपको मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस किस तरह से लगा सकते हो, देखो यहाँ अप साइड में देखिए यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग क्या लग रहा है, रेजिस्टेंस लग रहा है। जोन लगाना सिखाता हूँ, जोन कहाँ से लगा सकते हो, कुछ नहीं करना, रेजिस्टेंस जोन के लिए आपको यहाँ क्लिक करना है, जो तीसरा option आ रहा है यहाँ पर रेक्टेंगल पर जाना है, आपको यहाँ से इसको क्लिक करना है। ये देखिए अब मैं इसको किस तरह से लगाऊंगा इस बात को समझना आप, इसमें इसको स्विंग को भी शामिल करेंगे। ये देखिए यहाँ एक स्विंग था, यहाँ एक स्विंग था, यहाँ एक स्विंग था, इस स्विंग को शामिल करके अपन ने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन्स लगा लिया। इसके ऊपर कैंडल क्लोज नहीं मिलता, मतलब मार्केट नीचे जा सकता है। अपन ओनली देखो लाइन वाला यहाँ पर रेजिस्टेंस लगाते तो अपन ट्रेप हो सकते हैं। देखो लाइन वाला यहाँ लगता इस तरह से, इस तरह से। आप बोलते कि सर देखो ये मैं आपके सामने जोन नहीं लगाता, जो एडवांस कॉन्सेप्ट है मैं आपके सामने जोन नहीं लगाता तो आप क्या होता है यहाँ ट्रेप हो जाते हैं। किस तरह से मैं बताता हूँ आपको, वन मिनट वेट कर लीजिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर होना चाहिए दोस्त। ये देखिए आप यहाँ लगाते एक, ये देखिए यहाँ लगाते आप, अब क्या हुआ ये मार्केट नीचे आया नीचे आया, अब यह ब्रेकआउट कैंडल क्लोज भी मिल गया। आप क्या कहते हैं सर कैंडल क्लोज भी मिल गया है, रिट्रेसमेंट भी आ चुका है, अब हम जाएंगे ट्रेड लेके। नहीं दोस्त इसे नहीं जाना, अपन यहाँ करें स्मार्ट तरीके से वर्क करना सिखा रहा हूँ, स्मार्ट। अब अपन क्या करते हैं, जो अपना एक जो ये लगा हुआ है अप साइड में लेवल, इसके ऊपर जो लेवल्स मल्टीपल, मल्टीपल टाइम्स यहाँ से टच किया इसने, देखो ये एक लेवल हो गया, इसके ऊपर ना है तो कैंडल क्लोज मिला, कुछ नहीं मिला अपने को।
कभी कभी स्विंग्स को भी अंदर शामिल करना पड़ता है। तो देखो अब आप ट्रैप होने से यहाँ बच जाते हैं एंड अपसाइड की ट्रेड नहीं लेते। देन देखो Price action के अंदर अंदर क्या क्या आता है, सपोर्ट, रेजिस्टेंट, ट्रेंड लाइन, मतलब सारे trends and chart patterns and candlestick pattern. यही है प्योर Price action. अपन नहीं बोलते हम प्योर priceactiontrader हैं, वो इसी बेस पे बोल सकते हैं अपन, ठीक है। और आपको दिखाता हूँ, और एग्जांपल दिखाता हूँ, और एग्जांपल दिखाता हूँ। मैं आपको चार्ट पैटर्न बना के सिखा, बनाना भी सिखाऊंगा यहाँ पर, डोंट वरी रहिए। देखिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर देखो आपको जो जो चार्ट पैटर्न्स आते हैं उनका यूज़ करोगे मार्केट में पैसा उन्हीं से बनेगा। आप इंडिकेटर का यूज़ करोगे पैसा नहीं बना पाओगे। चलो इसमें अभी कोई खास सीन नहीं लग रहा है तो मैं आपको बताता बनते तो, ठीक है। इस तरह से आप यूज़ करके पैसा बना सकते हो दोस्त। मैंने आपको ये भी सिखा दिया कि आप किस तरह से लगा सकते हो, किस तरह से मार्केट के अंदर इनको यूज़ कर सकते हो। और भी बता देता हूँ आपको। देखिए दोस्त, इसके निफ्टी के अंदर बता देता हूँ। निफ्टी के अंदर देखिए क्या बन रहा है यहाँ पर, यहाँ क्या बन रहा है, अब यहाँ समझना यहाँ क्या बन रहा है। एक चार्ट पैटर्न बन रहा है, देखिए ये क्या हुआ, हेड एंड शोल्डर किस तरह से बनता है। ये, ये क्या हुआ, अपना लेफ्ट शोल्डर हुआ, देन ये आया, देन ये क्या हुआ, हेड हुआ, उसके बाद ये छोटा सा रिट्रेसमेंट मीन्स ये हो गया राइट शोल्डर। आप किताब के बेस पे जाओगे, किताब के बेस पे कभी ट्रेड नहीं कर पाओगे। अब इसका ब्रेकआउट मीन्स किसका ब्रेकआउट, इसका ब्रेकआउट, प्रीवियस जो अपना इसका ब्रेकआउट, ये लीजिए, ये लीजिए, मार्केट गया नीचे, ये रिट्रेसमेंट लिया, देन गया नीचे, देन फिर वापस आया। तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो दोस्त। यदि आप देखो जो किताब के अंदर एज इट इज़ बने हुए उस तरह से यहाँ आपको मार्केट के अंदर बने हुए बिल्कुल नहीं दिखेंगे ये चार्ट पैटर्न्स। तो आपको किताब वाले को अवॉइड करना होगा एंड रियल वाले को समझना होगा किस तरह से बनते हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। अब आप समझ चुके होंगे कि मार्केट के अंदर आपको किस तरह से वर्क करना है। इंडिकेटर को जितना हो सके कम से कम यूज़ करिए, जितना हो सके कम से कम यूज़ करने की कोशिश करिए एंड Price action के ऊपर वर्क करने की कोशिश करिए, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट होगा आपका Price action के ऊपर। इसके लिए इसके ऊपर मैं एक और पार्ट लेके आने वाला हूँ, advance support resistance and trend line. उसको भी अपन Price action के साथ जोड़ के देखेंगे। उसके अंदर अपन chart pattern and candlestick pattern के ऊपर चर्चा करेंगे। तो नेक्स्ट पार्ट आएगा अगले सैटरडे को, जो भी नेक्स्ट इसके बाद सैटरडे आ रहा है ना उस दिन आएगा, तो उसको भी देखना मत भूलना। आप यदि ये दोनों ही पार्ट देख ले तो आप Price action में मास्टर बन जाओगे, मैं इस बात की गारंटी ले रहा हूँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बट जितना हो सके वीडियो को शेयर करने की कोशिश करना, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, जो भी इंटरेस्टेड है उनको भेजना, एंड जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर बिल्कुल कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। हम डेली लाइव आते हैं मार्केट के अंदर, डेली आप भी जुड़िए हमारे साथ।